गुरू प्यारेओ अकाल पुर्ख वाहि गुरू जिदी अपार बख्षी सदका गुरू सहव जिदी निगी गोदसानों प्रापत हो रही है जिस उद्दमनों मेरे मालक ने आप करवाया है उस सबंदी आज असे इकत्रत होए हैं आज जिस बाणी दी विचार अरंब होन जा रही है ओ है साद बाणी आओ असी सारे इस बाणी दिना जुड़िये अते विचारिये कि मेरे पात्षा इस बाणी रही सनु की सिख्या दे रहे हन और इस समझना सादे वास्ते अती जरूरी है आओ फोन गुरू सहब जी दी अपार बख्षी सदका इस बाणी नु समझन राज़तन करिये अरदास है अकाल पुरू वाहे गुरू जी आप ही किर्पा करके एस सारी सिवा लेलन सानु तुहानु सारे अनु अपनी निगी गुदुच बठाके एस सारा उपदेश आप ही दड़ करवा लेलन जी सारे अपने मन बिरत्यानों एकागर कर दे हुए एक वारी सारे प्यार न बोलो सत नाम वाहे गुरू सत नाम वाहे गुरू रामकली सद एक उवंकार सत गुर प्रसाद जगदाता सुए पगत वशलते लोए जीओ गुर शब्द समावे अवर ना जाने कोई जीओ अवरूना जाने शब्द गुर के एक नाम त्यावे परसाद नानिक गुरू अंग दो पर्म पद्वी पावे आया हकारा चलन बारा हर राम नाम समाया जग अमर अटाल अतोल ठाकुर पगत ती हर पाया गुरू ग्रांग साव जी दी पवितर पावन हजुरी विच जुड़ बैठी गुरू प्यारी गुरू सुवारी सासंगर जीओ आब पागे हो जिनन इस मागम बेच शामल होंदा स्पाग प्रापत हो रहा है एक वारी फते प्रवान करो अखो वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते एक बाणी जो अरांग हो रही है जिस दी विचारा पसंजी कर रहे हैं एदा सरलेख आप जी ने सरवन केता है रामकली सद रामकली रागदा ना है जिस रागदे वे जिसम गयन करंदा उपदेश है जा एक बाणी दर्ज किती गई है साथ एदा सरलेख है डिंग दिता गया है जिस दा पाव है सदा साथ दे गुर्बाणी वेट केई आर्थ ने हमेशा वास्ते वी ए लफजा हुदा जदो साथ वक्षेंद सदा महर बाना सबना दे अदारी उथे वदा आर्थ होएगा हमेशा हमेशा वास्ते वो साथे ते महर बान है गुरू अकालपुर्ग फिर ए आएगा बलहारी गुर्ण आपने देवहारी सादवार जिदो पर्शियन तो फार्सी तो आएगा ते एदा पाव उदा सादवार दा पाव सैकड़े बारी और उथे शुरूप दा फार्क होएगा त्योंके एथे ऐसे देनों अंकर लगया होया देनों आंकर तो पाव सदा एह हमेशा वास्ते वी आएगा सो बारी वास्ते वी आएगा ते इथे जो लफ़जा रहे सादे सामने हैड़िंग दे रूबिच एस साद तो पाव अकाल पुर्ख बलो आया होया सद्दा ते पंजाबी गाइन शैली दे वेच लम्ही हे एक देना जो गाया जानदा उन्हों भी साद केंदेने जिम्हे के मिर्जा साहबा आद खनों लोग गाउंदेने गुर्वाणी दे अंदर दो बाणिया अंकत उने एक बाणी जिस दी आसी भीर कर रहें साद थी एक अलानिया अलानिया भी एदे न मिल दे जल दे ने पर अलानिया थे साद वे जिक फारुक है के अलाणिया केवल सोग मही समय ही गाइन कीतिया जा दियाने पर साथ जलिया और हमेशा किसे भी समय आप आउनों गाइन कर सकते हैं पर एथे जो कुछ है वो साथ कुरू पाथ साथ जी सानों समझा आनदा उपराला कर रहे हैं के मनुक जिरा संसार विट पैदा होया है ओ पैदा होके संसार तो उने जाना है और जिस दिन पैदा होया उसे दिन तो मौदा नगारा साथे नाव बजगे है बाबा फिरीदी केंदेने नौबत वज़ी सुबा से हूँ चलन का कर साथ इस करके जदो असी संसार विट आके जाना है ते ओदे वास्ते सार नो त्यारी करनी पैएगी क्योंके जदो संसार ती गल बेख दिया है गुरु अरजिन साब जी दे पावन बचना रही आवन जान एक खेल बनाया आगया कारी की निमाया ते खेड ओख डारी जे सकता जेन चंगी कोचिंग प्रापतो वहे जेनी चंगी प्रैक्टिस होवे चंगा अवयास होवे ते ओन अवयास का दा करना है अवयास पाई गुर्दासाव केंदे जरसान मनुखा जिंदगी प्रापतो होई है एदे वेट जेसी दो गलांदा ख्याल नहीं कर देक तक गुरू की संगत जेर साड़ा ऐसा इंस्सिचूशन है ऐसी संस्ता है जित्थों वेट के सानु रहत मर जादा दी साड़े चंगे संसकारां दी सानु गुर्मत गुणा दी सूझ प्रापतो नहीं एजेसी ओ तो और नाल ही एक अलसमचन वाली है के जेसी दो गलांदा तो बंजी रहागे गुरू की संगतों ते गुरू के शावदी विचारतों फिर एला मनुखा जिंदगी दा आवसर सानु प्रापतो है ए मुड हाथ नहीं लगना पाई गुर्दा साव केंदे साद संगत चुका हाथ ना आवे इस कारके साथ गुरू पात्षा जी ने मनुखा जिंदगी नू इंसानियत पदर देऊते हर मनुख सफल कर सके ओ विचार तारा गुरू गुर्ण साव जी रही बक्षिश कीती है ते ए बाणी जो असी विचार रहे हैं बाबा सुंदर जी दी उचार किती होई जी में कवीर साथ जी दी रचना गुरू गंसाव दे अंदर रबदाची दी रचना इमें ए बाबा सुंदर जी दी रचना है लास्ट विच जाके आप जी इस गालनों सपाष्ट कर लोगे कि ए उन्हा जी रचना है जदो आप अपंक्ती पढ़ांगे कहे सुंद दाजी दे प्रपोते संद गुरू अमरदास पात्साजी ने अपने अंतम समय जान विले प्रवार नूं सदके गुर्शिखा नूं अकठा करके संगती रूप देव जो उपदेश वक्षिश कीता के असे बैमा पर्मातों मुक्तों करके इस अंतम समय नूं कि में सुआर सक हैं उस संदेश जो इस वक्षिस की था सि औस संदेश नो फिर वाबा सौंदर जी ने लेखणी वेचले अन्दा के गुरू अर्जन हम जी नो सुनाय के गुरु अर्जन सासि ने गुरू नानक पाथजी आचिसनो पीज उतरी हो ते सत्विले पाथि प्रिए तर मून्ही न चाहितों होते रामकली राग दे अंदर इसनों दर्ज कीता हैं उसनि पहली पढ़ी दा आप जीने पाठ सर्वन कीता है इंट कीता है। जेने मिच बाबा सुन्दर्जी ने फुर्मान कीता है। साथ पहली समयां जो मूल मंतर संखेप रूप दे विच अंकत कीता गया मंगल दे रूप इक ओ अंकार सत्गुर्परसाद वो अकालपुर्ख एक है जो सर्व्यापी है और एहो जिया गुरु अकालपुर्ख जड़ा अकालपुर्ख है राब जड़ा ओदी प्राप्ती दा केवल एको एकसादन है कि सत्गुरु दे प्रशाद दी रही सत्गुरु दे किर्पा रही उसनु प्रापत कीता जा सकता है रामकली रागदा ना है सत्ग इस बाणी दा सरलेख है जरा पावै सदा ते अगे सत्गुरु पात्ष्या जी बाबा सुन्दर जी दी रही एबतन साड़े न संजा कर देने जो गुरु दाता सोए कि जागत वेच केवल एको एक दाता है सोएधा अर्थ ओ बाकी कोई दाता नहीं हो सकता चाहे कोई बादशाह होए चाहे किड़ा अमीर होए शेहन्शाह होए सारे आवास्ते एको निजम लागव होंदा के जागत पे खारी फिरत है सब को दाता राम जगदे गगेनु से अरिदा पाव जगत वेच ओ अकालपुर्खी ही दाता है पागत वशल तेहें लोये दा पाव तिन्ना लोका वेच जो पागती दी राखी करनवाळा है जिड़े लोको दी पग्ति करदेने उना दी आपनी पग्ति दी ओ रक्कि करनवाडा इस करके गुर्ट शवद समावे गुरु दे शवद दी रही उस पग्ति वेच उदे चरंणा वेच सत्गुरु कहनदे मैं समा रहे हां अवर नजाने कोई जियो मैं आपने उस गुरु द शबत तो बिना उस अकाल पुर्ख तो बिना अवर दा अर्थ हो और मैं किसे मूँ नहीं जानगा पाव मेरे जीवन दा अदार केवल दो गलाने जिमें गुरुनांक साब जी मुसिद्धा ने पुछे आसी तुसी को करा मात बखाओगे साथ गुरु केंदे नहीं तुसी और कोई शक्ति दा पर टावा करो केंदे नहीं ओ सिद्ध हरान होके पुछल लगे तो अदे को केड़ी शक्ति है आत्मक शक्ति केड़ी जेदे करके तुसी सारी यां मंजला नू सार कर दे ते गुरुनांक साब जी ने संदेश देता से ओनों पाईसा पाई गुर्दा साब जीने अंकत कीता गुर संगत बाणी बिना दुजी ओट नहीं हराई कि गुरु की संगत जिन वसी गुरु पांथ केंदे हैं ते अकाल प्रुख बलो प्रापतो आया जो गुरु दी रही बाणी दे रूबिज शबद दे रूबिज प्रापतो आया ओ तो बिना केंदे मेरा कोई अधारनी जीवन दा ते साब इत्थे भी फ्रुवान कारें ने अवर ना जाने कोई जीओ मैं होर किसे नू नहीं जान दा शबद तो बिना अवरो ना जाने शबद गुर कै ए सोजी कितो प्रापतो ही के मानु की टेक विर्थी सब जान देवन को एक पगवान साथ गुरु केंदे ए शबद दी रही प्रापतो ही बाबा अमरदार जी पहला भी जीवन जीरे सान बाब साल दी उमर ता के ए सोजी प्रापत नहीं सी के अवरो ना जाने शबद गुर कै अवरो ना जाने कोई जी ओ उदो ता तीर्था दे उते पटकन दी गाल करमकांड करन दी गाल बरातर रखन दी गाल अनेका तरह दे होर रासमा करन दी गाल पर जदो गुरू का शबद बरत गया ए सोजी प्रापत होगी के साथ गुरू नो सब को वेखदा जेता जगत संसार गिठे मुकत नहोवे जेता शबद न करे विचार उदो ए सोजी प्रापत होई के गुर शबद सुमावे अवर ना जाने कोई जियो अबरो ना जाने शवद गुर कै गुरु दे शवद दी राही होर किसे नू नहीं जानदा किसे मनुखदा आस्रा नहीं लेंदा एक नाम ते आव हैं ओ फिर जड़े पग्ती विचलीन हो जानदेने ओ केवल एक नाम नू ही सिमर दे हन ओधी ही पग्ती करदे हन परसाद, नानक, गुरु अंगद, पर्मपद भी पाव हैं ते गुरु अमरदास पात्षा जीनू एदाद के में प्रापट उई जी में गुरु अंगद साब जीनू पाई लड़ा जीनू गुरु नानक साब जी दी सेवा करके केवल एको एक तरीका है गुरू का रविच परवान होन दा इते कोई पेख नहीं कोई विखावा नहीं बस एक पंक्ति विच एक फिकर है वे साथ गुरू ने इनू बंद की ता होकम मने है हो वै परवान ता खास मैं का महल पाए सी इस कसवती दे होते पाइलाना जी पूरे उतरे ओ गुरू नानक दिया नजरा विच परवान चड़ गए फिर उना दे सेख बने बाबा अमर दाजी ते फिर बाबा सुंदर जी कहन दे बाबा अमर दाजी ने इस गालनों पुलाया नहीं बल्के पिऊ दाद्य जी वेहा पोतरा परवान जदो हो गये हो ता आपने दादे गुरू नूँ भी ते गुरू पिता नूँ भी गुरू नानक ते गुरू अंग दे परसाध दी रहीं उना दी किरपा दी रहीं परंपद्वी पावहें जड़ी आज प्रापती होई ना परमपाद्वी दी, एड़ी परमपाद्वी के सिखा दा कोई फंक्षन होगे, चाहे ओ अमर्त संस्कार होगे, अनांद संस्कार होगे, ओ मिर्तक संस्कार होगे, चाहे कोई साधा जान्म संस्कार होगे, अमर्त वेले दा शाम दा समागम होग वो उदों तक संपूर नहीं हुंदा जनुता गुरु अमर्दास जिदे पावन वचन अनासाफ जिदी बानी जड़ी या पड़ी नहीं जाने एमान क्यों प्रापत होया और पत्ता दोरा एगाल आख देनी के दुनिया दियां गिंटियां मिंटियां कीतियां जा सकतियां ले अमर्दास गुण तेरे तेरी होपमा तोहें बढ़ आवै एपरम्पादिविके में प्रापत होई गुरु किरपा दे पातर वणके गुरु की बक्षिश रहीं ते साथ गुरु क्याने भी पारम्पादिविके में गुरु नानकी किरपादे ना ते ग्रु अंग साब चले नुबारा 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 च प्राप्त करके बंदा कदी मरे यह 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 गरी प्राप्ति तो बात बंदा एक है सके की के जिस एक डराएं मेरे मन अनन्द मरने ही थे पाई है पूर्ल परमान अटाल यह थो मुंडमुण के पठक्रहा तीकाल ने अब हमन का मल्गुर आशरम दीना ओ ट्काणा प्राप्त फोगा नौन के बंदा करता हम जिट अरुन जनम जला ओ भो नान्य के करके विल नाम तृत प्रापत ओई टिकाना प्रापत हम गया लान जन तवी टोलिया ना जा सके के तोल के को बंदा आखे पर काटदा है यह प्रवान नहीं नहीं ओ अतोल बन गए क्योंकि नाम जिड़ा है ओदे बराबर दी शक्ति होर कोई होई नहीं सकती नाम तोल कश अबर नहोए नाम दे तोल कोई होर नहीं ते पाई गुर्दासाव कहें दे जदों जनक जी नी साखी ले करके जदों ओ गये ना संसारतों देव लोक नो चलिया गंगंदार वसवा सुख वासी जंपर गया पुकार सुन विललाइन जी नर्क निवासी तरमराए नो आखे उन सबना दी कर बंद खलासी करे बेनती तरमराए हों बंदा सेवक अवनासी कहले लगा मैं ता उस अवनासी प्रबूदा नौकर ह चाकर हा मेरी की पाया कि मैं इननों चाड़ सका इननों कैद विच रख सका कैनल के फिर इननों इलाज की है कैनल के इलाज है प्रबूदा सिमरन प्रबूदी बंदगी ओधी मेडिटेशन ओधा नाम ओधी पागती उनों बराबर राखे ना दे पापाने ते फिर जो बराब या नी जा सकता ओ बड़ा अत पारा है ते ओधी कोई बराबरी संसार बिचनी हो सकती अतोल ठाकुर ओजड़ा ठाकुर है अमर अटाल ते अतोल जागत विज्जनु किया जान रहा है ओधे नार ही जड़ो सांज बनगी ओनुझ जड़ो प्रापत कर लेया परके में प्रापत किता गुरु साब केंदे गल्ना बाता नारनी पगत ते हर पाया तो उनुझ प्रभू दी पगती करके ओधी बंदगी करके उस ठाकुर नुझ अतोल नुझ अटाल नुझ अमर नुझ इस जागत विच प्रापत कीता इस तरह आपने जीवन दे विच गुरु अमरदास पा सोचदा हाँ भी सद्धा थे साथ नुझ ऑने हैं पर उस सद्धे विच बड़ा फरक है एक होंदा है बड़े प्यार नाल सतकार दे नाल किसे नुझ इन्विटेशन देना आपने कार सद्धना एक सद्धा थे ओ भी होंदा है ना असी समाज विच रेंदे यहां कई बारी ठाने तो सद्धा आजना मुनुख नूँ बिचालबी तेने पौसाले ने बुलाया है तो जे कोई मुनुख जुर्म कार्दवे कोई जुर्म कार्दवे फिर जड़ा जाज़ा हो भी सद्धा पे जड़ा है पर उस सद्धे वेच ते किसे आपने प्यारे जी सद्धे वीच बड़ा फरक है गुरू अमर्दाथ जिनों जड़ा सद्धा आया है नुख अदब सत्कार दे लगी आया है अकाल पर कुवाई गुरू जी आप सद्दे पेने प्यार देना सद्दे पेने सच जानना जाता कर रबना सद्दे प्यार देना लगो तक मुनुखा जनमदा कोई फैदा ही नियेगा हुन क्यों सद्दे आप अकाल पर कुवाई गुरू जी ने क्यों गुरु जीनों आपने मिच समा रेने क्यों गुरु सहिब जीनों इन्नी इज़त बख्षी जा रही हो ता कारण है एस बानी देवेट जानों गुरु सहिब जिदा इतहास वी नजर आएगा थोड़ी जी डूंगी चात मारी एगुरु अमरदाजी किस दे उपाशक सान गुरु अमरदाजी ने जीवन किस तरह बतीत कीता है एक एक अखर सानु दासरे है कि गुरु अमरदाजी जीवन कैसा है जग दाता सोए गुरु अमरदाजी समझ देने याद रखना जिते गल आ रहे है ना आ रहे है ओ और किसे नू नहीं जान दे एक नाम ते उन्दे हन एक गुरु अमरदाज जी वास्ते आ रहे है एक नाम ते आ वहें सतकार दे वास्ते गुरु अमरदाज जी एक नाम नू यते उन्दे ने गुरु सहीब जी किसनु दाता समझ दे पे ने ऐ सिखा तुम ही आपने जीवन विज़े चाहत मार की तुम ही दाता किनु समझ ने जे गुरु अमरदास जी अकाल पुर कुवाह गुरु जी नुही दाता समझ रे ने ते सानुवी ते राबुनों भी दाता समझना चाहिए दाना सानुवी थाँ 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 ते पठकना नहीं चाहिए दा साधी भी चोड़ी केवल एक अकाल पर खुवाह गरू दे अगे ही अड़नी चाहिए और जो अगे आएगा ना उसनों एक क्लियर कार रही गाला गरू तो इलावा किसे होर दे उते निश्चा लेके ही नहीं उन्हें क्यों उन्हादी अपनी बाणी पर के वेखो ओ आपके नहीं कहने बही मेरी जड़ी प्रीत है ना मेरी जड़ी रीत है ओ ते हरी देन आली है मेरी होर प्रीत किसे दिनाल विनी हार मेरी प्रीत रीत है हार मेरी हार मेरी कथा कहानी जी गुर प्रसाद मेरा मान पी जै एहा सेव बनी जीयो रहाओ केंदे सिम्रतियां दी गाल कार लो शास्त्रां दी गाल कार लो तोड़े रिष्टेदार नहीं दी गाल कार लो अपने पैना प्रामा दी गाल कार लो पदार्थां दी गाल कार लो ओ केंदे नहीं मेरे वास्तेत केवल एक अकाल पुर्खवाई गुरू ही है हार मेरा सिम्रित ह हार मेरा शास्त्र, हार मेरा बंधप, हार मेरा पाई, हार की मैं पूख लागे, हार नाम मेरा मन त्रिपता है, हार मेरा साक अंत होए सखाई। अकाल पुर्ख वह ग्रुजी तो इलावा उनाने किसे होरों अपने जीवन विछ लेके नहीं होंदा, क्यों, हार बिन होर रास कूरी है, चल दे या नाल ना जाई, हार मेरा तान मेरा साथ चाले, गुरु अमर दाज़त जीवन है, जो ओ केंदे ने, उसे उसार जीवन बतीत क अरदे ने, जाँ हों जाओं तह जाई, केंदे जड़ दूजे दे लगे ने, ओ की ने, केंदे उते चूठे ने, सो चूठा, जो चूठे लागए, चूठे कर्म कमाई, कहनानक हर का पाना हुआ, कहना कछू ना जाई, हुन गुरु अमर दाज़ जी दे ये बचने, वाकि जो उना ने क्या है, उसे तरह अपना जीवन उना ने, बतीत कीता है, इस करके बाबा सुंदर जी केंदे ने, गुरु अमर दाजी केवल एक अकाल पुर्क वाहि गुरु जी दे नाल ही जड़े रहे, उसे नो उना ने दाता समझिए और जान दे सणं कि रब जीड़ा है, क पगद तत्यनु है तारे कुल से आरी तुसी वेखो गुर्बानी दा पार जदो करोगे तिन रुपां विच इस तरह लिखे आएगा एक ते आरूप है पगद तत्यनु से आरी एक आएगा पगद तत्यनु कोई मात्रा नहीं आएगी मुक्ता होएगा एक पगद गगद तत्यनु अंकड आएगी तुसी पढ़ देओ तेरे पगद तेरे पगद सलाहन तोद जी ओथे तत्यनु कोई मात्रा नहीं है तेरी पगद तेरी पगद तत्यनु से आरी है छुण इना विचा फर्क भी समझ लिए जिथे पे होएगी स्यारी ओदा अर्थ होएगा पगद तत्यनु अंकड और अर्थ होएगा एक पगद किसे एक पगद धी गगद है जिठे पगत तते नो कोई मातरा नहीं होएगी ओथे अर्थोंगे बहुत ज़्यादा पगत एथे गालचारी है पगती दी किसे कर्म कांडा नू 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 प्रियाप्यार करनवाला है कर्म कांडा नू प्यार करनवाला नहीं मैं पहला अर्ज किती सी एस नू समझांगे तां अगलियां पंग्तियां सानू समझांगी है क्योंकि यसी लोग कर्म कांडा विच रुज्जे हुए हैं और आप खोशो जाएगा सनमुक्ति में जाएगी हजूर केंदे ने नहीं पगत वचल तेहें लोगे जियो और तिन्ना लोकां विच पगती नोई प्यार करनवाला है किसे कर्म कांडा नो नहीं कदे बानी पढ़ के विखो हजूर ते कैंदे ने ना तुँ आमे वस तु वस विच नहीं आउदा और कदे अगे लेश्ट पड़ो विकेड़े केड़े कमा करके तु वस नहीं आउदा बोता दान दे दी गालवी आ गई तीतना यह दी गालवी आ तरतीता यहदी गालवी आगई जे मुनुक कोई तीर था ते इश्नान करदा फिरे पैदल यात्रामा करदा फिरे वर्त रखदा फिरे बहुत दान करदा फिरे रब वासविच नहीं आउदा क्यों? रब लुत पगती प्यारी ये इसे करके तुसे रोज बचन पढ़ दे ओ गुरु गोविल सिंग जी दे ओ आखदे ने तीरत नान दया दमदान सुसंजम नेम नेक बसिख है बेद पुरान कतेव कुरान जमीन जमान सबान कपेख है पाउन आर जती जततार सवैसु बिचार हजार तो देख है शुरी पगवान पजे बिन पूपत एक रती बिन एक नालेख है जे रबनल प्यार ही नहीं बढ़े है जे रबनल एक मेकतार ही नहीं होई एक रती बिन एक नालेख है एक भी किसे लेखे विच नहीं पामे कोई पौना हारी हो जाए पामे कोई अलाग अलाग तार्मिक गरंत परदा फिरे तीजितां तेशनान करदा फिरे कोई फैदा नहीं क्योंकि राबते पगत वच्छल है पगती नू प्यार करन वाला है और एदे विच शबद अपमा आई है गुरु शबद रही ही समाया जा सकता है देखो गुर शबद समाव ए गुरु अमरदाजी साथगु दे शबद राही उस अकाल पुरक विच लीन रहे हन ऐसे खा तू भी लीन हो सकता है इसे करके वो बोल दे रहे तुसी हुने अनमसादा पाद कीता है संक्ती रूप दे विच उने विस शबद लाग सवारिया जनम नू एस सरीर नू सवारमदा कोई तरीका नहीं केवल शबद ही है शबद नाला कई सवारिया जा सकता है उना ने आपने जीवन दियां कमायां सानो दस्यां ने भी मैनुकी में पराप्ती होई है सुन्दर जी कह रहे ने गुरू दे शब दे रही ही ओर रबदेविच लीन रहे ओर तो भिना होर ओश वरगा ओठी अगर नो नहीं जान दे एक प्रभू नो तेनदे हाँ फिर गुरू दिकिर्पा परसाद नानक गुरू अंगद गुरु नानक अते गुरु अंगसेव जिदे किरपा रही परम पदवी पाव हैं एव गुरु अमर दाह जी वास्ते ही है कि ओ उच्छे दर्जे नू प्रापत कर चुके हान और डूल अवस्था प्रापत कर लई है आया हकारा चलनवारा हर राम नाम समाया खुन औना नुचलन दा सद्धा आगया पर एशद्धा प्यार रुपी सद्धा है एव मान वाला सद्धा है एव राबजी ने वहां खिलार के जिमें एक माँ आपने बच्चे नू केंदी ना आजा ओब बच्चा जब जानदा माँ चोकले दिये वह इस तरह दा सद्धा है सानुवी किदर एशद्धा आजाए सानुवी किते अकाल पर को वहां खिला के के आँ मेरे पुत्रा तन मैं चोकल लवां सानुवी करे आँ मेरे पुत्रा तन गोद विच बठा लवां देखो एबानी जो पढ़ दे हां असी तो सिख्या भी लेनी है असी आपने गुरु सह गुरु शब्दे रही असी वी राबदी विच समा सकते हां जाग अमर अटोल अतोल ठाको राबता ऐसा है पर प्रापती किती जा सकते ये पगत ते हर पाया राबदी पधिती तो जिवें गुरु सहब जने प्रापत किता सानुवी एसेड मिल दिये असी वी पगती करनी है असी वी राबदा सिम्रन करना है जी स्ने अदिता पाई मेरे कोल आजो मेरे पास बैठो सथकुर्पाने आपने अगे गल आएगी सब पर बह परवार सदाया मत मैं पिछे कोई रोँ सी पयली हिलायः एही दिती मत मैं पिछे कोई रोँ सी सो मैं मूल न pig्ला बातां आप जने व्रतक रूप इस कीती हैं ते इसन पॉड़ा समयदार से श्याणा से उननाने बड़े टांगनाल इननु कागस्ते जों पाशने गे मेरी यां गल्नाते आननाल सुनौ। तो उनने बड़े टांगनाल के कागस्ते उते नोट कार लियां। फिर उसनों वार्तक रूप देता गुरु जी जों जो दस्देरे नेरा मन लीन है उनना गल्नानों उनने बड़े टांगनाल वार्तानों बादविश कवता दा रूप दे रिता। उप्रांथ जदो गुरु अर्जिन पाथ्षा जी दा समा आया उनने देख्या एक बड़ी वदिया वसीयत है। मर्णों प्रांथ केड़ी-केड़ी मर्यादा करनी चाहिए आपको जड़ा परच्चा है उदे उपर से लिख दीती है सारी गल। के मर्णों प्रांथ गुर्शिक दे कर कैसी मर्यादा होनी चाहिए थी है। ते सुंदर जी दे जीवन वारे वी लिख दीता हो दो ते किस तरीके अल। कि गुरू अमरदास जी, 75 साल दे ने जो दो जोति जोत्समान लगए उने वस 95 साल दी उमर व्लिख दा बड़ावड़ा परवार है.. ए आप जी दा पुतर बाबा मोरी जी मोरी जी दे पुतर बाबा अनांद जी बाबा अनांद जी दे पुतर ए बाबा सुंदर जी ओना दी ए अखीरते आप दर्शन करोगे कैं सुंदर सुनो संतो सब जगत पहरी पाएजियो तो एस सद्धा है, तो ए मर्यादा है साड़ी, आप रैत मर्यादा दे दर्शन करदेओ, रैत मर्यादा चाह बचन लिखे ने, गुर्शिख दाफ फरज बनदा है, जनम तो लेखे मोद्यक तक, सारा जड़ा है विदी विदान अनुसार, कारे विच मर्यादा करें मर्यादा अनुसार जीवन बतावें वो रैत मर्यादा जड़ी आप शुरूमनी कमेट्री दिछपी देख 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 वो देविच जनम तो लेके मौत तकदा कोई सिख दे कारदा ऐसा कनून नहीं जड़ जड़ खोल अन वे हुकम नावकी में लेना है कड़ा प्रशाद कीमें बढ़ाना है उन्हों वरताना कीमें है किस तरीके न प्रकास करना है किस तरह गुरुवन सर्दा सथकार करना है जनम वेले शिख देखर की होना चाह Юँदा है अनांद संसकार व्या किस तरह होना चाहिए है मिरतक संसकार चार संसकार देते ने एक किस तरह निबाउने ने ए सारा ही सिख होई ही है जड़ा जन्म तो लाके मोद तक गुर्म द्यादा करे सो पाच्छा ने ओ जड़ी रहत मर्यादा बढ़ी है इना चीजां दा गुर्म गुर्म साव नो अधार मन के ही स्यानया ने विद्वाना ने पंथ ने आज तो लगबग साठ सब्तर साल पहले दी और मर्यादा बढ़ी है जड़ी पंथ ने बढ़ाई है ओ सानू चाहिए ऐसे सारे उनों फालो करिये सारे उनों अपने कारविच रखिये जिस तरह आसे साज पाठ कर देया उना भी कर दे कर दे दस वी पेजने सारे उना भी साज पाठ कर देया कि जीवन दे इक एक जीन दे कला सानू समझ आ जाए हुकम नमा की में लेना आसी बड़े स्वाल कर गए अमरत कौन चाक सकता है रैत की है कुरैत की है सो इस सारिया चीजा पंथक रहने की है सक्षी रहने की है नितने मकेड़ा है साब कुझ जनम तो लेके मोद पाग दे हर स्वाल दा जुआब उस छोटी जी पुस्तक देविच सानू देता गया है सो सारे त्यानल इस गल नो वाचन उस रहत मर्यादानों कार रखन अनंद कारे करम तो पहले और जरूर दो तिन पेज पढ़ ले जान में तक संसकार होए उस वेले भी जरूर पढ़ ली जाए तांके कोई ऐसी मन मत ना होए जिदे कारन गुरू तो बे मुखोना पवे सुए सारी रहत मर्यादा एले विच बाबा सुंदर जी दे रही गुरू अमरदास जी दे बचन नोट की ते होए सानू सिख्या मिल दिया